लोरेंस गैंग के लिए हत्यारों का अड़ा बना राजस्थान मूसे वाले से लेकर बाबा सिद्धी की मर्डन में कनेक्शन सामने आया बोर्डर पार्ट से होती है स्प्लाई नमश्कार आप देख रहे हैं तब लोकल यूज भेहूं आपके साथ भ nervous envoela राजस्थान में अपकों बताने जा रही हूं लोरेंस बिश्णोई और उसकी गैंक्श से जुड़े हर मामले में राजस्थान का जिक्र क्यों होता है क्यों लोरेंस बिश्णोई से जुड़ी किसी भी investigation में राजस्थान का connection सामने आता है इससे पहले मैं पूरी खबर अपने दर्शकों को बताऊं मेरी आप से अपील है इस वीडियो को जादा से जादा लाइक और शेयर करते रहें और इसके अन तक जुड़े रहें पंजाब में सिंगर सीदू हाई टेक हत्यार और उनकी स्प्लाइ हत्या की शाजिस का connection राजस्थान से सामने आया है हाली में हुए बाबा सिद्धिकी मर्डर केस में पकड़े गए शूटरों ने यह चोकाने वाला खुलासा किया है सिद्धिकी के मर्डर के लिए हत्यारों की स्प्लाइ राजस्थान के उदेपूर से हुई थी जांच एजंसियों ने हत्यार बोर्डर के रास्ते पाकिस्तान से भारत जाने की अशंका जताई है ऐसे में बड़ा सवाल ये है कि क्या गैंग को स्प्लाइ होने वाले हाई टेक और मॉडरन विदेशी हत्यार का आंज डीपो राजस्थान में है इस सवाल का जवाब जानने के लिए इस खबर के अंतक्स जुड़े रहे अभिनेता सलमान खान के घर के भार पायरिंग हो या फिर बाबा सिदी की मर्डर हर बार आया राजस्थान का कनेक्शन साल 2022 में मुणसेवाला मर्डर से लेकर लोरेश गैग की हर बड़ी वारदात में कोई न कोई कनेक्शन सामने आया है अभी लोरेंस गैंग मुंबई में बाबा सिद्धी की मर्डर केस को लेकर काफी चर्चा में है मुंबई पुलिस के इन्वेस्टिगेशन में सामने आया है कि बाबा सिद्धी की मर्डर में काम मिलिये गए हत्यार राजस्तान के उद्यपूर से भेजे गए थे इन हत्यारों को कहां रखा गया किसने स्प्लाइ किया इसका खुलासा भी तक नहीं हुआ है मुंबई पुलिस के हत्य चड़े एक आरोपी भगवन सिंग ने खुलासा किया है कि उसने उद्यपूर से एक और साथी के साथ ये हत्यार मुंबई पहुँचाए थे हत्यकांड में तीन नहीं बलकि चार बंदूकों का इस्तमाल किया गया था छे दिन पहले मुंबई पुलिस के हत्य चड़े आरोपी भगवन सिंग ने खुलासा किया है कि हत्यार उद्यपूर से लाए गए थे सूत्रों की माने तो मुंबई पुलिस को शक है कि हाई टेक हत्यारों की स्प्लाइ पाकिस्तान से ड्रोन के जरीए की जाती है मुंबई पुलिस का यह सवाल इसलिए भी है क्योंकि हमलावरों की पिस्टॉल से चली गॉली बुलेट प्रूफ कार के शीशे को भी चीरती हुई निकल गई ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि हाई टेक हतियार कहां से आए National Investigation Agency NIA से लेकर राजस्तान पुलिस की जांच में भी इसका खुलासा हो चुका है कि लोरेंस ने राजस्तान में अपनी गैंग का ऐसा नेटवर्क त्यार कर रखा है जो वारदातों में हतियार स्प्राई करती है यह हतियार बोर्ड़ पार से मंगवाये जाते हैं वारदात को अंजाम देने के बाद इन्हें फिर से उस गैंग के जरिये छिपा दिया जाता है यही कारण है कि पिछले कुछ साल से राजस्तान लोरेंस और उसकी गैंग के लिए आम्स डीपो बना हुआ है एक बर फिर से आपको बता दे नस्पी नेता बाबा सिद्धिकी की मुंबई में 12 अक्तूबर को हत्या कर दी थी एन्हें ने लोरेंस गैंग की टेरर फंडिंग केस में अपनी इन्वेस्टिकेशन के बाद 17 मई 2023 को कौट में 4 शीट पेश की थी इस रिपोर्ट में पहली बार गैंग्स्चर लोरेंस बिश्णोई और देश विदेश में बैट कर उसकी गैंग को चलाने वाले 13 बदमाशों को अतंकी माना था NIA की इन्वेस्टिकेशन में ये भी सामने आया था कि खालस्थानी नेटवर्क से जुड़ने के बाद ही लोरेंस गैंग को हाई टेक और खतरनाक मोडरन हत्यार मिलने शुरू हुए थे साथी आपको बता दे लोरेंस और बबर खालसा इंटरनेशनल के चीफ वधावा सिंग का खास लखविंदर सिंग के साथ पुरानी दोस्ती है इसी दोस्ती के चलते कैनेडा में बैठे गॉल्डी वराड भी लखविंदर के करीब आ गया इस नेटवर्क के जरिये लोरेंस ग्यांग को राजस्तान से स्टे भारत पाकिस्तान बोर्डर से हाई-टेक विदेशी हत्यार की स्प्लाइब मिलने लग गई थी इस पोर्ट के बदले लॉरेंस ग्यांग ने खालिस्तानी आतंकियों के इशारे पर वारदाते करना शुरू कर दिया था पंजाब के फरीद कोट में डेरा समर्थन परदीप की हत्या इसी का नतीजा थी इसके बार लॉरेंस ग्यांग ने पंजाब पुलिस के एस्ताई दिलबाग सिंग को मारने के लिए उनकी गाड़ी में आई-ई-डी बम लगा दिया था एन-ई-ए की चार शीट के मुताबिक लॉरेंस का पेशा मिलेटिन्ट यानिया तंकी गैंक्स्चर काल लिखा गया है ये चार शीट 2021 में पेश की गई थी इसी में सामने आया था कि ड्रग तसकरी और बोर्डर से हत्यारों की होती है स्प्लाइ साथी एन-ई-ए ने अपनी जांस में बताया था कि लॉरेंस विश्णोई, काला जेटिडी, राजु वसोडी, नरेश सेटी और विरेंदर परताफ हेरोईन स्मैक और कोकीन की स्मगलिंग करते हैं साथी पाकिस्तान से उप्रेट हो रहे खालिस्तानी गुट से ड्रोन के जरिये अवैध हाई-टेक हत्यार मंगवाते हैं लॉरेंस गैंक के लिए हत्यारों का कंसाइन्मेंट आने के बाद उसे अलग-अलग जगा पे छिपा दिया जाता है इसके लिए हर्याना के सोनिपत और मानेसर गुरुग्राम में कालाराना के घर वे राजस्तान सहीत अलग-अलग स्चेट में दूसरे गैंक्स्टर के हाँ ठिकाने बनाए गई हैं इसके बाद वहीं से देशवर में गैंक को जहां भी वारदात करनी होती है वहां हतियार भेज दिये जाते हैं दो साल पहले एनाईये ने कारेवाई करते हुए यमुना नगर हर्याना स्थेत कालाराना के घर से बड़ी संक्या में अवैध हतियार जब्द किये थे एनाईये की इन्वेस्टिकेशन में प्रोटेक्टिड विटनेस ने बताया था कि इन्हे हतियारों के दम पर लोरेंस गैंक दिश भर में वेपारियों ठेकेदारों डॉक्टर्स और खनीज कारोबारियों को धमका कर वसूली करते हैं जो उन्हें वसूली देने से मना कर देता है उसके घर या पर उसके ठिकानों पर शूटर्स भेजकर हाई टेक हतियारों से फ़ाइरिंग करवाई जाती है अब बात करते हैं राजू ठेट मर्डर के बारे में राजस्तान में फेलाई गैंग से स्प्लाई करवाए गए थे हतियार राजू ठेट मर्डर के बाद सीकर राजस्तान पुलिस ने जैपूर से हिस्ट्री शीट शक्ति सिंग को गिरफतार किया था उसके पास से चार पिस्टल छे मैगजीन एक देशी कट्टा, बारा बोर्ड, दोनाली बंदूक और 104 कार्टूस बरामत किये गए थे इसके अलावा भी NIA ने राजस्तान में लोरेंस गैंक के अलग-अलग गैंक्स्टर्स पर कारेवाई कर कई हत्यार जब्द किये थे ठेट मर्डर की चार्शीट में पुलिस ने एके 47 के इस्तमाल का भी जिक्र किया था बताया जाता है कि एके 47 पाकिस्तान से मंगवाई गई थी हलाकि एके 47 अभी कहा है इसका खुलासा नहीं हुआ है राजजु ठेट की 3 दिसंबर 2022 को उसके घर के बाहर लॉरेंस गैंग के बेज़े शूटरों ने गोली मार कर हत्या कर दी थी आपको बता दे अत्याधूनिक हत्यारों का इस्तेमाल करती है गैंग परताल में ये भी सामने आया है कि लॉरेंस गैंग हर क्राइम में बेहत एडवांस और हाई टेक विदेशी आम्स को काम में लेती है ये काफी महंगे होते हैं हर शूटर को ये हत्यार क्राइम से कुश्चन पहले ही पहुँचाय जाते हैं चुलाने की खास ट्रेनिंग भी दी जाती है साथ ही खास हिदायत भी दी जाती है कि काम खत्म होने के बाद इन हत्यारों को वापस सेफ कर दिया जाए पुलिस के हाथ नहीं लगने दिया जाए ऐसे में हत्यार काम होने के बाद शुन्योजित तरीके से राजस्तान में ही किसी भरोसे मंद गैंक्स्टर के यहां टेंप्रेरी आम डीपो में रख दिये जाते हैं अब बात करते हैं सीदू मुसे वाला हत्या कांड के बारे में राजस्तान में स्टेप बॉर्डर से स्प्लाइ हुई थी असॉल्ट राइफल्स जी हां NIA की इन्वेस्टिकेशन में सामने आया है कि UP के बुलन शेर के रहने वाला शहबाज अंसारी पाकिस्तान के रहने वाले हवाला कारोबारी फेजी खान के टच में था दुबई में फेजी खान नहीं शाबाज अंसारी को पाकिस्तान के आंस प्लाइर हामिद से मिलवाया था महां हामिद ने शाबाज को बताया कि मुसेवाले के मर्डर में काम में ली जाने वाली एसॉल्ट राइफल्स और दूसरे हत्यार लोरेंस विश्णोई की गैंग को पाकिस्तान से स्प्लाइ किये गए थे आपको बता दे 29 मईं 2022 को लोरेंस विश्णोई की गैंग ने पंजाबी सिंगर सिदु मुसेवाला की हत्या कर दी थी शाबाज ने एनाई ये पूस्तास में बताया था कि तब हामिद ने शाबाज को गोल्डी बराड की एक आडियो रिकोर्डिंग भी सुनाई और बताया कि वो लंबे समय से पाकिस्तान से लोरेंस गैंग को हत्यार भेज रहा है ये हत्यार लोरेंस को पहले पंजाब बोर्डर से और बाद में राजस्तान बोर्डर से स्प्लाई किये गए हैं इसके बाद शहबाज अंसारी लोरेंस विश्णोई गैंग का मुखें आम्स प्लायर बन गया एक और बात आपको बता दे पाकिस्तानी डोन शहबाज भट्टी एवं फारुक खोकर सेल लोरेंस की दोस्टी चार महीने पहले ईद की मुबारक बाद को लेकर लोरेंस विश्णोई का पाकिस्तानी डोन शहबाज भट्टी के साथ एक वीडियो काफी वाइरल हुआ था इस वीडियो ने भारतिये जाच एजन्सियों की नींद उड़ा दी थी साबरमती जेल में बैठा लोरेंस पाकिस्तान के बलूचिस्तान की कुक्यात डोन को ईद की बदाई वीडियो कॉल से दे रहा था शहबाज भट्टी पाकिस्तान में हत्या जमीन विवाद हत्यारों की तसकरी सहीत कई संगीन मामलों में नामजद है शहबाज भट्टी का नेटवर्क अमेरिका कैनेडा पाकिस्तान दुबई सहीत अन्यक कई देशों में चलता है वे अपने आका फारुक होकर के साथ मिलकर अवैध हत्यारों की तसकरी का सारा नेटवक चलाता है फारुक के बारे में आपको बता दे फारुक राजनीती से जुड़े लोगों में अच्छी पकड रखता है वीडियो कॉल पर पाकिस्तानी डॉन शहज़ाद भट् manners बटी से बात करता है गैंस्टर लोरेंस विश्णूही ने अपनी गैंक का नेटवर्ड बनाया दिल्ली पूलिस की स्पेशल सेल की पूश्टाच में खुद लोरेंस ने बताया था कि 17 मार्ज 2017 की सुबा करीब 6 वजे राजस्तान के जोधपूर में उसने श्रीराम होस्पिटल के मालिक डॉक्टर सुनील चांडक और ट्रैवल कमपनी मालिक मनीज जैन के घर फाइरिंग करवाई थी ये कांड उसने तब राजस्तान में पैर जमाने और वसूली के लिए किया था इसके बाद दोनों से 54 लाक रूपे भी वसूले थे इसी केस को लेकर उसे पहली बार गिरफतार कर जोधपूर लाया गया था इस बीच में शेहर के तीन और हीरा कारोबारियों को भी धमका कर वसूली कर चुका था अब बात करते हैं कि किस तरह से जमेर जेल से आनंपाल गयंग को कैप्चर किया था जोधपूर से लोरेंस को जमेर की हाई सिक्यूरिटी जेल में ट्रांसफर कर दिया गया था ये वो टाइम था जब राजस्तान में गैंग्स्टर अननपाल सिंग की गैंग का खोफ था साल 2017 के जून महीने में अननपाल सिंग का पुलिस एंकाउंटर हो गया था इस दोरान पकडे गए अननपाल के छोटे भाई रुपेंदर पाल उर्फ विक्की को पुलिस ने ग्रफतार कर अजमेर की हाई सेक्योरेटी जेल में भेज दिया था लोरेंस समझ गया था कि अननपाल सिंग के एंकाउंटर और उसके साथियों के एक के बाद एक पकड़े जाने के बाद राजस्तान के क्राइम वर्ल्ड में बड़ा स्पेस त्यार हो गया है लोरेंस बिशनोई ने अननपाल के छोटे भाई विक्की से नस्दीकी बढ़ाई विक्की के कहने पर अननपाल गैंग के दुश्मन सीकर राजस्तान जिले के जुराठडा के पूफ सरपंच सरदार राव को मरवा दिया यही से अननपाल गैंग के गुर्गोर शूटर भी लोरेंस के साथ चलते गए इसके बाद लोरेंस ने पूरे राजस्तान में अपना नेटवर्ग तयार कर लिया लोरेंस विशनोई ने पॉपुलर होने के लिए दी थी सल्मान खान को धमकी जीहा जोदपूर के वेपारी वासुदेव इसरानी मरडर केस के सिल्सिले में लोरेंस को पेशी पर जोदपूर लाया जाता था उन दिनों कोट में काला हिरन शिकार मामले में सल्मान खान का भी ट्राइल चल रहा था तब लोरेंस ने पुलिस के सामने ही बॉलिवुड एक्टर सल्मान खान को जान से मारने की धमकी दी थी दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल के सामने लोरेंस ने कबूला था कि उसने ये धमकी पॉपुलर होने के लिए दी थी जैपूर जेल से रची मुसेवाला मर्डर की साजिश जी हाँ लोरेंस बिश्णोई ने जैपूर जेल से सीधू मुसेवाला मर्डर की साजिश रची थी लोरेंस के इशारे पर 29 माई 2022 को मशूर पंजाबी सिंगर सिदु मुसे वाला की हत्या कर दी गई थी इस मर्डर की साजिश भी लोरेंस ने जापूर जेल से ही रचि थी लोजिस्टिक स्पॉर्ट और मर्डर में काम में ली गई बलोरो लोजिस्टिक स्पोर्ट और मर्डर में काम में ली गई बोलेरो गाड़ी भी राजस्तान से भेजी गई थी मर्डर के बाद शूटर्स को फरार करवा विदेश भेजने तक की प्लानिंग भी राजस्तान में हुई थी इसी के साथ साथ बात करते हैं राजू ठेट मर्डर की 3 दिसंबर 2022 को राजस्तान के सीकर में गैंक्स्टर राजू ठेट की हत्या कर दी गई थी सुगदेव सिंग गोगा मेडी का मर्डर 5 दिसंबर 2023 को जैपूर में सुगदेव सिंग गोगा मेडी के दो शूटर्स रोईत राठोड और नीतिन फोजी ने गोलियों से भून कर उनकी हत्या कर दी थी इस केस में एनाई एने जाच पूरी कर लोरेंस गैंक के खूक्याद गैंक्स्टर गोल्डी बराड और रोईत गोदारा सहीद ग्यारा बदमाशों के खिलाफ चार शीट दाखिल की थी परताल में सामने आया था कि गोगा मेडी के मर्डर की प्लानिंग और इसमें काम के लिए इस्तमाल किये गए हत्यारों की स्प्लाइबी शूटर्स को राजस्तान से ही की गई थी राजस्तान से नाबालिक अपराधियों को फरार करवा मर्डर करवाए जैपूर पुलिस की कहीं कारेवाई से खुलासा हुए है कि लोरेंस की गैंग ने कहीं वारदातों में नाबालिक उपचारियों का इस्तमाल किया है 11 फरवरी 2024 को जैपूर की सेठी कलोनी स्थित बाल सुधार ग्रह से 22 बाल अपचारी भाग गए थे इन फरारा रोपियों में से एक नाबालिक लोरेंस गैंग का एक्टिव मेंबर था उसी ने एक ब्रेक की साजिश रची थी बाद में जैपूर में हुए जी कलब फाइरिंग मामले में गिरफतार किया गया था इसके बाद जैपूर से भागे दोबाल अपचारियों ने लोरेंस के इशारे पर हर्याना में सचिन मुझाल के मर्डर को अंजाम दिया था तो वही 29 परवरी की रात हर्याना के रोह तक के पास कारोबारी सचिन मुझाल की गोली मार कर हत्या कर दी गई थी इन में भी दोबाल अपचारियों का नाम सामने आया था जो जैपूर के बाल सुधार ग्रह से भागे थे ये थी लोरेंस विशनोई और उसकी गैंक से जोड़ी चोका देने वाली बात है फिलाल के लिए इतना ही आप मुझे दीजिए इजाजत फिर मिलूंगी आपसे ऐसी ही तमाम क्राइम से जोड़ी रिपोर्ट को बताने के लिए तब तक मेरी दर्शोकों से अपील है कि इस वीडियो को जादा स्जादा लाइक और शेयर करते रहे हमारे फेस्बुक पेज को फोलो करना ना भूले और यूट्यूब चैनल को सस्काइब करना ना भूले शुक्रिया